बेयद के ड्रामा में सबसे जबरदस्ट लेबर्स लोकर कौन-कौन है और कैसे? उत्तर इस पुरानी दुनिया की सफाई करने वाले सबसे जबरदस्ट लेबर है Natural Calamities प्राकृतिक आपदाई धर्ती हुलती है बार आती है सफाई हो जाती है पैसे लेते हैं कोई फ्री में सारी सफाई करते इसके लिए भगवान किसी को डारेक्शन नहीं देते कि चल बुकम शुरू जा नहीं बार को नहीं कहते चल तुफान को नहीं कहते मैं अब प्रकरती के किसी भी तत्व को बाबा नहीं कहते के तू अपना तमाशा दिखा बाब कैसी बच्चों को डिस्ट्राई करेंगे बाब कैसी बच्चों को डिस्ट्राई करेंगे बार बुकम शुरू ला करके उनको जलाएंगे नस्ट करेंगे ये तो ये तो ड्रामा में पार्ट है रावन का राज्य है ना इसे गौडली कैलेमिटीज नहीं कहेंगे बाड़ा जाती है कहते है भगवान की दिमर्जी है भई ये भगवान की गौडली कैलेमिटीज है ये तो सब भगवान की मर्जी पर चलता है तुफान आजाए, बुकंप आजाए कुछ भी हालन आजाए जो मर्जी आजाए दुनिया वाले क्या कहेंगे ये भगवान का है हमारे हाथ में नहीं है परन्तु बाबा आज क्या कहे रहे प्रकृति का अब दाय कहें उसके जिम्मदार तो गौड को कहा जाता है न इस परकृति का कंट्रोलर मालिक तो वो गौड है न इसलिए गौडली अक्ट कहते है परन्तु बाबा कहते बच्चे मैं कभी बार बुकाउं तुफान बिल्कुल भी नहीं कहते तो उसके लिए बाबा क्या कहते है बगवान की मर्जी के बिना पत्ता नहीं होता उसके लिए बाबा क्या कहते है मैं पत्ता ही लाने के लिए क्या समझते है कुम मुझे रावन का राज्य है न इस गौडली केलिमिटीज नहीं कहेंगे इनको मैं किसी भी परकार का तुफान बार बुकाउं प्या कोई भी आशी आपदा मैं नहीं देता हूं ये किस क्यों होते हैं ये बाबा नहीं देता तो कौन करता है उनको ड्रामा प्लायन अनुसार और यह ड्रामा किसने बनाया ड्रामा किसने बनाया हमने बनाया समय प्रकिर्टी और आत्मा तीनों ने मिल करके यह ड्रामा बनाया तो किसी को दोश नहीं दे सकते ड्रामा पर दोश रख दो पिर किसी का भी दोश नहीं दे तो कि ड्रामा में हम सब भी परमात्मा भी एक उसमें निमित है हम सब भी ने मिल करके यह ड्रामा बनाया है और ये इतना accurate ड्रामा बनाया है जो कभी भी गलती नहीं हो सकते और किसी को दोश नहीं दे सकते तो परमात्मा ने आज अपना दोश दो दिया कि मेरे उपर भाईया कोई दोश मत लगाया करो ठीक है? भाई ये सीन होना ज़रूर ये है न ड्रामा में ये सीन होना ज़रूर है पोई शानते बापी बच्चों को समझाते हैं बच्चे मन मना भाव ऐसे नहीं कि बच्चे बैठ बापको समझा सकते हैं बच्चे नहीं कहेंगे श्री बाबा मन मनाभव नहीं यूं तो भल बच्चे आपस में बैठ सुच चैट करते हैं आपस में बैठ कर डिसकस करते हैं राई निकालते हैं पंतु जो